हलो सुडेंट आज अपन डेटर्मिनेंट टॉपिक स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक है डेटर्मिनेंट डेटर्मिनेंट क्या होता है अपने मैट्रिक्स पढ़ लिया मैट्रिक्स एक अरेंजमेंट होता है तो लोगों ने समझदार लोगों ने मैट्रिक्स का वेल्यू निकालने का सोचा, तो वो value निकाला उन्होंने, लेकिन उन्होंने square matrix का ही value निकाल पाए वो, और बाकी तो सारे जिग जग बहुत सारे हो सकते हैं, square matrix का value निकालने के लिए उन्होंने जो फंडा तैयार किया, वो फंडा ही determinant कहलाता है, matrix को एक value से associate करना, matrix को एक value से associate करना ही determinant था डिटर्मिनेंट एक वायली होती है किसकी स्क्वायर मेट्रिक्स की स्क्वायर मेट्रिक्स का ही डिटर्मिनेंट के बारे में अभी चर्चा ही करता हूं अपना टॉपिक है आज का अब यह पन एक साइच 4.1 स्टार्ट करेंगे लेकिन उससे पहले डिटर्मिनेंट से रिलेड़ेड़ कुछ बैसिक बाते कर देता हूं तो पहली बात तो यह स्क्वायर मेट्रिक्स का ही निकलता है तो सबसे छोटा डिटर्मिनेंट यह होता है इसको मोड नहीं समझेंगे य इसको है इसका 3 का डिटर्मिनेंट 3 होता है माइनस 3 का माइनस 3 होता है सबसे छोटा डिटर्मिन एक रोव एक कॉलम का ठीक है यह मोड नहीं है ज़ जा जाएगा इसमें सीधा बहार निकल जाएगा सैक्वाइर मेट्रिक्स का ही निकलता ए तो 2 4 3 6 यहाँ पे 3 2 लिख देत तो टू बाई टू ओडर का है यह कितने का है टू बाई टू ओडर है इसको अपन सेकंड ओडर डेटर्मिनेंट बोलते हैं ठीक है इसका वैलू कैसे निकाला जाते है फर्स्ट और लास्ट को मल्टिप्लाई कर दीजिए और माइनस लगाना है फोर्मूले का और इन दोनों को मल्टिप्लाई कर दीजिए 4 इंटो 3 इससे जो रिजल्ट आएगा वो 2 बाई 2 का डेटर्मिनेंट का अंसर होगा तो यह हो गया 4 और माइनस 12 तो अपने पास अंसर आ गया माइनस 8 नेगेटिव पॉजिटिव जीरो कुछ भी आ सकता है यह ठीक है तो यह तो 2 ओडर का हो ग उसको अपनी सौल करते हैं कैसे करना है आपको पहले वन को लिखना है छोटा डेटर्मिनेंट सेकेंड वाले वाले टरीक्याइंट का साइन चेंज कर देना कुछ भी हो आप सानी चेंज करेंगे फिर वापस determined third वाला एसा कैसा लिखना के विल second वाले element का sign change करना है इसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसको solve करने के लेकिन basic अपने को यही पढ़ना है बाकि अपन ठोरी में सारा discuss करेंगे तो one जिस row और column में आ रहा है उनको छोड़ दीजिए उनको के बाद में इस जैसे वन इस रो में इस कॉलम में और इस रो में आ रहा है तो जो बाकी दिख रहा है वो इस दिब्बे में भरना है जीरो थ्री टू फोर टू इस कॉलम में और इस रो में आ रहा है इसको छोड़ के जो भी दिखाई दे रहा है वो इसमें भरना है अब आपक फिर minus 2 है इसको इससे कर दिजिए add और इसको इससे multiply कर दिजिए 3 फिर plus 3 है इसको इससे multiply कर दिजिए 4 और इसको इससे multiply कर दिजिए 0 solve कर लेते हैं यह 1 minus 6 यह minus 2 add minus 3 अपना हो गया 5 plus 3 into 4 अब solve करेंगे यह minus 6 हो गया minus 10 हो गया plus 12 हो गया तो ये अपने पास plus 2 तो ये finally अपने पास से minus 4 अपना अंसर आ गया है तो मैंने आपको तीन टाइप इडिरमेंट बता दिये हैं जिसमें से ज्यादा काम कि आपके 2 by 2 का और 3 by 3 का ही रहेगा 4 by 4 का भी होता है लेकिन अपने को 3 by 3 तक ही सारा मामली निपड जाएगा अपना तो अब अपने एकसाइज स्टार्ट करते हैं अपना टॉपक डेटरमेंट है इसके लिए एकसाइज के कुछ क्वेशन्स है वो अपन डिस्स करेंगे यहां पर अब एकसाइज 4.1 जो NCRT की डिटरमेंट की एकसाइज है वो अपन सॉल करेंगे अब यहां पर देखिए फर्स्ट क्वेशन है अपना अपने को डिटरमेंट का यह सारनिक का वैल्यू पॉइंट करना है एकसाइज 4.1 इसके अंदर अपना फर्स्ट क्वेशन है अपने पास यह डिटरमेंट है डिटरमेंट का साइन ऐसे होता है 4-5 और माइनस 1 कैसे करना है मैंने आपको बता दिया था इसको इससे मल्टिप्लाई करना है 2 in 2 minus 1 बीच में minus का साइन इसको इससे into करना है 4 into minus 5 अब solve करते हैं ज़्यों Map-2 यह minus-plus हो गया multiply कि हो 20 तो अपना finally answer कितना हो गया 10 normally अराम से अपना solve करेंगे बिना जल्दबाची के नेक्स्ट question है second question का first पढ़ते हैं अपर थोड़ी से normal trigonometric का है cos theta अपने को फंडा बोई लगाना है minus sin theta sin theta cos theta ठीक है ठीक है अब अपन इसको solve करना है ये बाले multiply हो जाएंगे cos into cos cos square theta बीच में minus इसको इससे करना है तो sin into sin sin square और minus minus plus हो गया cos square plus sin square theta identity होती है जिसका value 1 है तो finally इस determinant का value भी कितना हो गया determinant आपके 11th में भी बहुत काम की चीज़ होती है mathematics और physics में दोनों में ठीक है 12th में तो पता ही है आपको second method x square minus x plus 1 और यहाँ पे x minus 1 यहाँ पे x plus 1 और यहाँ पे x plus 1 अब यहाँ पे normal multiply करना है अपने को इसको इससे multiply करते है तो यह हो गया x square minus x plus 1 multiplied by x plus 1 बीच में minus formula का इसको करना है x minus 1 x plus 1 ठीक है अब देखिए इसको मैं लिख देता हूँ यह a minus b a plus b होता है तो यह हो गया आपका x a square minus b square इसको मैं अच्छे से लिखता हूँ x plus 1 x square minus x plus 1 a plus b एक formula होता है a plus b फिर आता है a square फिर minus a b plus b और यह formula होता है a cube plus b cube का अगर आपको यह formula नहीं आता तो आप इस x से इन सारों को multiply करो फिर 1 को इन से सब से multiply कर दो उससे भी आपका result आता है तो यहां पे हो गया a cube minus b cube यहां बीच में minus a minus x square minus 1 तो यह हो गया x cube minus 1 यह plus 1 sorry plus 1 minus x square plus 1 तो यह बन गया x cube minus x square plus 2 यह polynomial अपना यहां पे answer आ चुका है ठीक है अब भी अपन third question की तरफ बढ़ते हैं इसमें 8 question है total third question जो अपना है वो है उसमें अपने पास a का value given है matrix है कोई 1, 2, 4, 2 और उसके बाद में उसने बोला है true that true that 2a का determinant equal to 4 into a का determinant यह अपना है अपन सबसे पहले a matrix है a matrix से मैं 2a matrix बनाऊंगा 2 से multiply करना पड़ेगा सबको सबको कर दिया मैंने 2 at sorry 2, 4 at 4 और यह यहां पर मैं डाल देता हूं इसको 2 a को अंदर डालना है इसके अंदर 2, 4, 8, 4 यहां 4 बाहर बैठा है यहां determinant में a को डालना है 1, 2, 4, 8 ठीक है अब इसका determinant निकाल लेते है at और इसको इससे into किया तो 32 और यह 4 बाहर है इसको solve करेंगे at और इसको इससे multiply किया 16 तो यह at minus 32 अपना आ गया minus 24 और यह 4 into minus 8 तो minus 24 equal to minus 24 इसका मतलब hence to यह अपना prove हो चुका है दोनों side मैं same लेके आ चुका हूँ यहाँ पे next question में बढ़ते है next question है आपका यह आपको दिखाई दे जाएगा क्या third question है fourth question fourth के अंदर इसी type का है a का value है 101012004 ठीक है और अपने को prove करना है prove that 3 a का determinant equal to 27 a का determinant यह अपने को find करना है तो सबसे पहले 3 a find करते हैं यहाँ से 3 a निकालूँगा तो a के सारे इलिमेंट को 3 send to करना पड़ेगा 303030360012 यह value अंदर डाल देता हूँ 3 a की determinant पे 3030360012 ऐसे 27 बाहर है यह डिटर्मेंट में पेक है 27 बाहर है और यहाँ पर a का determinant एक अभी लूडाल दीजिए 10101012004 ठीक है अब देखो आगे क्या होगा मैं 3 को बाहर लिख रहा हूँ और फिर चोटा determinant फिर इसका sign जेंग सकरना है फिर चोटा determinant फिर प्लस 3 और फिर चोटा determinant ऐसे ही इधर वाला भी जो है उसमें 27 तो बाहर ही सारे मामले से 1 फिर चोटा determinant फिर माइनस 0 फिर चोटा determinant फिर प्लस 1 और चोटा determinant ठीक है अब 3 को छोड़ देते हैं तो बाक्की हो गया 3, 6, 0, 12 जिरो वाले में ये गया और ये गया जिरो वाले में तो कुछ भी डालो आंसर तो 0 आना ही है फिर 3 वाले में 0, 3, 0, 0 फिर इधर वाले में 1 वाले में 1, 2, 0, 4 0 वाले में 0, 0, 2, 4 फिर 1 वाले में 0, 0, 1, 0 तो 3 है ये 36 हो गया और ये 0 हो गया ये 0 से मल्टिप्लाई हो के सारा ही मामला 0 हो गया प्लस 3 ये 0 मामला 0 हो गया एक्वल तो 27 और ये 1 है ये इस इंटू आ 4 मामला 0 हो गया 0 मामला 0 तो ये अपने पास बन गया 108 ये भी 0 ये भी 0 27 एंटू 4 वो सारा मामला 0 108 ये अपना कितना हो गया 28 और 108 इसका मतलब ये दोनों इक्वल आगे हैंस प्रूव ये अपना प्रूव हो चुका है नेक्स्ट क्वेशन में आते हैं नेक्स्ट क्वेशन नेक्स्ट क्वेशन अपना डेटर्मेनेंट का ही है फिप्ट क्वेशन है उसके अंदर वेल्यू निकालना है डेटर्मेनेंट का बहुत सारे क्वेशन है उनमेंसे एक मैं आपको करवा देता हूं जैसे है जीरो माइनस वन माइनस टू जीरो जीरो और यह अपना है माइनस वन थ्री माइनस फाइप और जीरो ठीक है तो सबसे पहले जीरो जीरो फिर डेटर्मेंट इसका सेकिंड का साइन चेंज करना है डेटर्मेनेंट और यह ऐसा कैसा सेकिंड वाले का साइन चेंज होता है जीरो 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 ज को छोड़ दो, बाकी जो दिखाई दे रहा है उसको लिख दो, अन्दर कुछ पी आया, उससे कोई मतलब नहीं, यह बाट 0 है, तो पूरा 0 हो जाएगा, इधर देखो, इसको इससे किया 0, बीच में minus इसको इससे किया minus 3, तो यह plus 3 हो गया, और इसके बाहर था plus 1, और यह minus 2 है, इसको इससे किया 0, इसको इससे किया 0, तो यह 1 into 3 हो गया, यह 0 से सारा मामला निपट गया, तो अपने पास finally इसका answer क्या हो गया, इस determinant का value 3 हो गया, इस तरीके कि इसमें 3-4 question है, उनके उपर आप try क कर सकते हैं, अच्छे से, और आपके सारे question बन जाएंगे, फिर next question है 6, 6 का question अपने पास है, A का value अपने पास है, 1, 1, minus 2, 2, 1, 2, 1, minus 3, determine matrix है अपने पास, 5, 4, और minus 9, अपने को इसका determine निकालना है, तो इसका determinant अपने निकालते हैं, तो determinant A equal to, ठीक है, 1 को लिखना है, और फिर डिबबा छोटा, second का sign change करना है, फिर छोटा डिबबा, फिर third AGT जाएगा, फिर छोटा डिबबा, अब 1 इस row में और इस column में बैठा है, तो इनको छोड़ दो, बाकी को लिख दो, 1-3, 4-9, अब यह second वाल अबल, इस row में, इस column में उनको छोड़ दो, बाकी को लिख दो, 2-3, 5-9, फिर minus 2 इस row में और इस column में इनको अपन छोड़ के बाकी को लिख दो, 2-1, 5-4, ठीक है, अब इसको solve करते हैं, तो यह 1 तो है, यह इससे into a minus 9, यह बीच में minus और यह इससे into a 12, minus 12 तो plus 12, फिर minus 1, यह इससे हुआ minus 18, बीच में minus 15 हो गया, तो plus 15, फिर यह minus 2 है, इसको इससे किया add, बीच में minus formula का, इसको इससे किया 5, ठीक है, अब देखिए, 1, यह अपना हो गया 3, minus 1, यह minus 3, minus 3 ना, minus 3, minus 2, और यह 3, तो यह 3, और यह plus 3, और यह minus 6, तो finally इस determinant ने अपना value 0 करवा लिया है, यह इसका answer है, इस तरीके के अपने पास बहुत सारे questions हैं, 5 वाले में दे रखे हैं, आप solve कर सकते हैं इनको, ठीक है, अभी आ गया आता हूँ, determinant का value find करना है, इस 4.1 में आपको only ज्यादा तर, अब next में आते हैं, कुछ ब्रांतियां भी अपने इप्टाएंगे, 7 के question में, find x, find x का value find करना, small है, first है, determinant है, 2, 4, 5, 1, और equal to है, 2x, 4, 6, x, आप धान में रखेंगे, कि अगर ये matrix होता, तो ये arrangement होता, और अपने compare करके value निकाल लेते, तो solve करते हैं, इसका value, इसको इससे इंटू किया, 2, minus, इसको इससे इंटू किया, 20, और इधर इसको इंटू किया, तो 2x square, और इसको इससे इंटू किया, तो 24, इतनी बात आप समझ गया हो, ये अपने पास हो गया, माइनस 18, 2x square, माइनस 24, अब माइनस 24 का साइट इंटू करते हैं, तो 2x square equal to, अपने पास हो गया, 6, x square equal to 3, और x का value अपने को मिल गया, प्लस माइनस root 3, second जो part है इस question का वो अपन करते हैं, इसका second part है, 2, 3, 4, 5, और फिर अपने पास है, x, 3, 2x, और 5, वैसे ही करना है अपने को x निकालना है, तो कैसे करेगी, वैसा का वैसा सेम करना है, इसको इससे into gear 10, और इसको इससे into gear 12, minus, इसको इससे into gear 5x, और minus इसको इससे gear 6x, तो यह अपने पास आगया, minus 6, equal to minus x, minus cancel हो गया, और x का value अपने को कितना मिल गया, 6 मिल गया, ठीके, यहांपे plus minus root 3 मिला था, मैंने बोला था, determinant का value, positive, negative, कुछ भी हो सकता है, यहांपे तो अपने पास x only element था variable था next question में आते हैं at में जो आप try कर सकते हैं find करना है इसके अंदर भी अपने को x x find करना है और अपने पास determinant है x to 18 x equal to 6 to 18 6 करते हैं इसको इससे multiply किया x square इसको इससे किया तो minus 36 compare नहीं करेंगे यहां पर इसको इससे किया 36 और इसको इससे किया 36 x square minus 36 equal to 0 हो गया x square equal to अपने पास आ गया 36 और x का value आ गया plus minus root 36 तो यहां से x का value आ गया plus minus 6 जो अपना right answer है यह आपका complete हो गया है अब नेक्स स्टार्ट करते हैं अब नेक्स स्टार्ट करते हैं अब प्रॉपर्टीज properties of determinant इसके अंदर first property होती है कि आप किसी भी determinant का transpose करते हो तो उसके value पे कोई फरक नहीं पड़ता मतलब no change in value of value of determinant after transpose transpose करने की बाद determinant की value में कोई फरक नहीं पड़ता है जैसे मैं आपको एक्जंपल देता हूं इसका एक्जंपल है एक वड़े टू जैसे मैंने अजूम किया टू थ्री फोर फोर वन और इसका transpose भी निकाल देता हूं यह transpose किया तो यह रो इस कॉलम में बदल जाएगी टू थ्री और यह फोर वन हो जाएगा अब इसका डिटर्मेंट निकाल रहा हूं है डिटर्मेंट कैसे निकालते हैं फर्स्ट को इससे मैटिपलाई गया टू मइनस इसको इससे करते हैं minus 12 ऐसे ही अपन इसका भी determinant निकाल देते हैं इसको इससे इंटू किया तर 2 और इसको इससे इंटू किया है तो minus 12 तो determinant A equal to अपने पास आया minus 10 और यहां भी A transpose का determinant जो आया वो भी minus 10 आया तो इसका मतलब है कि determinant का transpose कर देते हैं परिवर्थ कर देते हैं उसके बाद में उसके value के अंदर कोई effect नहीं पड़ता मतलब उसका value में कोई change नहीं होता तो आप कहीं भी determinant का transpose कर सकते हैं यह आपके पास right रहेगा ठीक है second है अगर आपके पास कोई ज़्यादा तर यही मिलेगा आपके पास third order का determinant है third order का ही मिलेगा यह third order ही आउस से आगे में लग सकता है third order determinant में in third order determinant after interchanging interchanging after interchanging to row और two column यह काम आप रो में भी कर सकते हैं या column में भी कर सकते हैं value of determinant value of determinant remains remains same but sign change sign change हो जाएगा positive है तो negative negative है तो positive हो जाएगा example की तोर के उपर अपने बात करते हैं जिससे अपने पास determinant A है 2, 3, 4 5 जैसे मैं variable में ले लेता हूँ A, B, C E, F, G H, I, J मतलब आप only इन दो रो को ही change कर रहे है इसका value यह है केवल आप इन दो को रो को change कर रहे हैं यह उपर जाएगी यह नीचे जाएगी तो अपने पास E, F, G और A, B, C यहाँ बैठ जाएगा और इसको अपने change नहीं किया H, I, J को तो इसका value भी A ही आएगा लेकिन कि इसका आजाएगा minus का आजाएगा sign change हो जाएगा ठीक है तो यह basic अपने पास two properties है determinant की झाएगा झाएगा जाएगा झाएगा